सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। पहला प्रश्न बताइए, हीराकुड बांध ये किस नदी पर है? ये महानदी पर है। और हीराकुड बांध ये इंपॉर्टेंट क्यों है? It is the longest dam of India, ये आपको मिलेगा उड़ीसा में। और महानदी पर ही अभी आपको पता है उड़ीसा का सबसे लंबा पुल भी बना है, जिसको कहते हैं टी सेतु, टी आकार का है, जिसकी लंबाई है 3.4 किलोमीटर। ये पॉइंट भी याद रखना। और महानदी के किनारे बसा हुआ है कटक नाम का शहर, जहां पे आपको बाराबत्ती स्टेडियम भी मिलेगा। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, Bank के एग्जाम में कई बार आता है। और आपसे पूछे राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहां पर है, तो वो कटक उड़ीसा में ही है। अच्छा मुझे बताओ, सरदार सरोवर बांध ये किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है, गुजरात में। और नर्मदा नदी पर ही धुआंधार जलप्रपात आपको मिलेगा मध्य प्रदेश में। वैसे भाखड़ा नांगल बांध ये आपको किस नदी पर मिलेगा? सतलुज नदी पर, ध्यान रखना ये भी। बाकी भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता और सुलह केंद्र ये कहाँ पे खुला है? यानी कि international arbitration and mediation centre Hyderabad में। और अगर आपसे पूछे कि भारत का पहला समुद्री मध्यस्थता केंद्र कहाँ पे खुला, तो आंसर होगा गुजरात में। और भारत का पहला खेल मध्यस्थता केंद्र यानी कि स्पोर्ट्स आर्बिट्रेशन सेंटर ये अहमदाबाद गुजरात में। अच्छा, भारत के पहले quantum computer simulator tool kit का नाम क्या है? तो आंसर होगा क्यू सिम। अगर आपसे पूछे सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है, फुगाकू है जापान का। और अभी ईरान ने भी अपना अब तक का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर बनाया था, जिसका नाम रखा क्या? सिमोर्ग। वैसे भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था? परम 8000। अच्छा, भारत में सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? विजय भटकर को। और ह्यूमन कंप्यूटर हम कहते हैं शकुंतला देवी को। वैसे वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर को। और कंप्यूटर का जनक कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। अच्छा, 100% टीकाकरण यानी कि दोनों डोज वाला वाला पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा बना? तो आंसर होगा अंडमान निकोबार। उसी तरह से पहला राज्य पूछेंगे तो हिमाचल प्रदेश, पहला जिला पूछेंगे तो हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला, पहला गांव पूछेंगे तो जम्मू कश्मीर का वियान गांव। फिर बताइए, निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बना था? माल्टा। और पूछे किस देश ने औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को लीगल किया था? लेबनान ने। सुशासन दिवस गुड गवर्नेंस डे कब मनाते हैं? 25 दिसंबर को अटल जी की जयंती होती है। और गुड गवर्नेंस वीक हमने मनाया था 20 से 25 दिसंबर तक, जिसकी थीम थी प्रशासन गांवों की ओर। अभी गुड गवर्नेंस की रैंकिंग आई थी, उसमें टॉप स्टेट रहा था गुजरात और टॉप यूनियन टेरिटरी था दिल्ली। बताओ शिकागो किस झील के किनारे स्थित है? मिशिगन झील के किनारे। और विश्व की सबसे बड़ी मांस की मंडी आपको मिलेगी शिकागो में। वैसे अगर आपसे पूछे वॉशिंगटन डीसी ये किस नदी के किनारे स्थित है? पोटोमेक नदी। और, और न्यूयॉर्क ये हडसन नदी के किनारे, जबकि इटली की कैपिटल जो है रोम वो टाइबर नदी के किनारे है। फिर बताइए सबरीमाला मंदिर, ये तो आपको पता है ये कहां पर है? केरल में है। आपसे पूछा जा रहा है किस भगवान को समर्पित है? लॉर्ड अयप्पा को।
और यहीं पे आपको पता है मकर विलक्कु त्योहार आयोजित होता है। अभी विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22 को जीता किसने, जो अभी दिसंबर के लास्ट में हुई थी 2021 में? हिमाचल प्रदेश ने जीत लिया तमिलनाडु को हरा के। और 2021 के स्टार्टिंग में हुई थी विजय हजारे ट्रॉफी 2020-21, उसको जीता था मुंबई ने यूपी को हरा के। वैसे अभी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को किसने जीता? तमिलनाडु ने कर्नाटक को हरा करके। उसके अलावा अभी उबेर कप पूछेंगे, इसको जीत लिया चाइना ने जापान को हरा के। देखो उबेर कप हो गया और थॉमस कप हो गया, दोनों का संबंध बैडमिंटन से है। और थॉमस कप किसने जीता? इंडोनेशिया ने चाइना को हरा के। बताइए किस राज्य ने जगन्नाथ रथ यात्रा को स्टेट फेस्टिवल बनाया? तो आंसर होगा पंजाब ने। और असम Police की पहली महिला निरीक्षक इंस्पेक्टर जनरल बनी है वॉयलेट बरुआ। और हाँ गाइज, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस और पाएं अंकुश लांबा, आशीष अरोड़ा, निमिषा बंसल और इंडिया के और भी टॉप एडुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पर। देखो आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेज हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक Test भी मिलेंगे, डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप Bank एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और देखिए जितने भी अपकमिंग बैचेज हैं उनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जल्दी प्लस सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ा दी जाएगी। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? CRACK EXAM 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं। अब अच्छा बताइए, विश्व समुद्र दिवस वर्ल्ड मैरीटाइम डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा, देखो इसका वैसे तो कोई फिक्स डे नहीं है क्योंकि ये सितंबर के लास्ट थर्सडे में मनाया जाता है। 2021 में हमने इसको 30 सितंबर में मनाया था। थीम क्या रही थी? Sustainable shipping for a sustainable planet. और नेशनल मैरीटाइम डे कब मनाते हैं? राष्ट्रीय समुद्र दिवस 5 अप्रैल को। वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे 25 सितंबर को मनाया, जिसकी थीम थी transforming global health. World environment health day ये 26 सितंबर को मनाया। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब होता है फिर? 5 जून को होता है। वर्ल्ड टूरिज्म डे 27 सितंबर को मनाया। थीम क्या रही? टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। एक नेशनल टूरिज्म डे भी होता है जो 25 जनवरी को मनाया गया। वैसे 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे भी मनाते हैं। वर्ल्ड रेबीज डे 28 सितंबर को मनाया। थीम थी end rabies collaborate vaccinate. World heart day 29 सितंबर को मनाया। थीम थी use heart to beat cardiovascular disease.
International day for food loss and waste reduction 29 सितंबर को मनाया। हिंदी में बोलोगे तो अंतर्राष्ट्रीय खाद्य हानि और अपशिष्ट न्यूनीकरण दिवस। थीम क्या रही? Stop food loss and waste for the people for the planet. अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे ये 30 सितंबर को मनाया गया। थीम क्या थी? Finding the words for a world in crisis. और इंटरनेशनल योगा डे 21 जून को हमने मनाया। इसकी थीम थी yoga for health, yoga at home. World hepatitis day 28 जुलाई को मनाया। थीम थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। तो बताइए स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो आंसर होगा मैगडेलेना एंडरसन। स्वीडन जिसकी कैपिटल स्टॉकहोम है, करेंसी है स्वीडिश क्रोना। किसने दुनिया का पहला डार्ट मिशन लॉन्च किया? तो आंसर होगा नासा ने। डार्ट का मतलब हो गया double asteroid redirection test. Knighthood of part Gulfa सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बने सोहन रॉय। सतत विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021-22 में कौन सा शहर टॉप पे रहा? तो आंसर होगा शिमला। इसमें लास्ट में रहा है धनबाद। उनचालीसवें फोर्टी नाइन्थ अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला? डेविड टेनेंट को, यूके के हैं ये। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है हेले स्क्वायर को, ये भी यूके से है। एमी अवार्ड्स टीवी के क्षेत्र में दिया जाता है। जर्मनी के नए चांसलर कौन बन गए? तो आंसर होगा ओलाफ स्कॉल्च, एंजेला मर्केल की जगह ली इन्होंने। जर्मनी की कैपिटल बर्लिन है, करेंसी यूरो है, प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर। दुनिया का सबसे व्यवस्थित Bank कौन सा बना? तो आंसर होगा जेपी मॉर्गन। ये अमेरिकन मल्टीनेशनल इन्वेस्टमेंट Bank है। किस Bank ने तेजस्विनी और हौसला योजनाओं को शुरू किया? तो जम्मू कश्मीर Bank ने, जिसका हेडक्वार्टर है श्रीनगर में, एमडीसीओ है बलदेव प्रकाश। रेल मंत्री ने थीम आधारित टूरिस्ट सर्किट ट्रेनों के रूप में किस ट्रेन को शुरू किया? तो आंसर होगा भारत गौरव को। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव है। नवंबर 2021 में सागर शक्ति अभ्यास ये कहां पे आयोजित किया गया? आंसर होगा कच्छ प्रायद्वीप में। बताइए resolved uniting nation in a divided world ये किसकी बायोग्राफी है? बान की मून, यूनाइटेड नेशन के ये पूर्व सेक्रेटरी जनरल है। 2025 एशियाई युवा पैरा खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद में होंगे ये। सूडान के फिर से प्रधानमंत्री बन गए अब्दुल्ला हमदूक। फिर बताइए सूडान के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया, उनका नाम क्या है? अब्दुल्ला हमदूक। सूडान की कैपिटल खार्तुम है, सूडानीज पाउंड यहाँ के करेंसी है। किस Bank ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ट्रेड इमर्ज को लॉन्च किया? ICICI Bank. चौंतीसवीं अखिल भारतीय डाक कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो आंसर होगा नई दिल्ली। और जनवरी 2022 में लीजेंड्स क्रिकेट लीग के उद्घाटन सत्र की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा ओमान।
अभी आपको याद होगा ओमान और यूनाइटेड अरब अमीरात में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 हुए थे, जिसको जीता ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हरा के। Cooking to save your life नाम की बुक को किसने लिखा? अभिजीत बनर्जी ने लिखा। और कुवैत के फिर से प्रधानमंत्री कौन बन गए? तो आंसर होगा रुमेन रादेव। अनशैकलिंग इंडिया नाम की बुक को लिखा अजय छिब्बर और सलमान अनीश ने। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा बन जाएगा? 2030 तक, ऐसा इन्होंने लक्ष्य रखा है। तो बताइए, सारथी नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को अभी किसने लॉन्च किया था? सेबी ने, security and exchange board of India ने, जिसके अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। तो शेयर मार्केट में जो नए निवेशक हैं उनको शिक्षित करना ही इसका मेन मकसद है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया? 2025 तक के लिए। किस देश ने Arrow three anti ballistic missile system का सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा इसराइल ने। और इसराइल की कैपिटल जेरूसलम है। इजरायली न्यू शेकेल यहाँ की करेंसी है। प्रधानमंत्री नए हैं नेफ्ताली बेनेट और प्रेसिडेंट हैं इसाक हरजोग। यहाँ की संसद को क्या कहते हैं? Senate. Toronto water front marathon का टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? तो आंसर होगा टीसीएस। अभी 2023 से आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर बन गया है टाटा ग्रुप। वीवो की जगह है ये, वीवो की जगह आया है। बताइए, हरिपाल सिंह अहलूवालिया का निधन हो गया, वे क्या थे? पर्वतारोही थे। प्रसिद्ध पर्यावरणविद और साइलेंट वैली बचाओ प्रचारक का निधन हो गया, उनका नाम बताइए। प्रोफेसर एम के प्रसाद। माना उरु माना बाड़ी कार्यक्रम ये किस राज्य ने शुरू किया अभी? ये तेलंगाना ने शुरू किया। एक दिवसीय मैचों में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भारतीय क्रिकेटर कौन बन गए? विराट कोहली बन गए। अभी भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम की कप्तानी भी छोड़ दी इन्होंने। सरकारी सेवाओं में युवाओं के लिए पाँच साल की ऊपरी आयु सीमा को बढ़ाने का निर्णय लिया, मतलब जो मैक्सिमम एज लिमिट होती है कैंडिडेट्स की, उसको पाँच साल और बढ़ा दिया किसने? मेघालय सरकार ने। और बताओ, किस टेनिस प्लेयर ने 2022 के सीजन के बाद संन्यास लेने की घोषणा की? सानिया मिर्जा ने। और 2005 में डब्ल्यूटीए सिंगल्स खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला भी बनी थी ये। किसे 2022 के जेनेसिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? एल्बर्ट बोरला को। ये अमेरिकी फार्मा कंपनी फाइजर के सीईओ हैं। तो गाइस, ये था आज का Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.